साईयो गोपी, दादा गोपी कहा है? गोपी, यह कहां गई? वही तो मैं आपसे पूछ रही हूँ, आपने उसे जाते नहीं देखा क्या? यहीं तो बधी हुई थी, नरसी है, मतलब कि खुद तो खौल के नहीं जा सकती है साबरी, चलो बाहर ढोड़ते उसको साईयो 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 लगता है बाबा गोपी को चराने गए और आत्या भी अब तक बाजार से नहीं आई मैं क्या करू अब? वो काका को सुका चारा भी नहीं मिला गोपी का बच्चा भूका है बाबा से पूछने का समय भी नहीं मैं क्या बाबा मैं क्या बाबा बाबा मकरान काका मैं आपके घर ही जा रहा था मैंने आपको शंकर काका से सुका चारा मांगते हुए देखा आपको नहीं मिला तो मैं मेरे घर से लेकर आया थोड़ा रखा था मेरे पास यह तुम मेरे लाए हो हाँ काका मैंने आपको चारा के लिए बटकते हुए देखा और गोपी का बच्चा उपर से मेरा दोस्त है तो अपने दोस्त को ऐसे भूके कैसे रह न दे सकता हूँ जी जी है काका धन्यवाद काका मैं भी आपके साथ चल कर एक बार देख लूँ मुझे उसके याद आ रहे है मेरी तो आख खुलते मुझे उस बच्चडे से खिलने का मन करता है लेकिन मैं गोपी से भी खिलता हूँ पर अभी कुछ दिनों से गोपी बिमार है और साई ने उसका बच्चा आपके पास बेज दिया पता नहीं साही ने ऐसा क्यों किया लेकिन मेरी आत्या कहती है हिसाही जो भी करता है उसके पीछे किसी का बहला जुपा रहता है काकी आपने किसे गाय को देखा क्या अभाव भाव आपने मेरी गाय देखी गोपी प्रेंग भाव भाव सुनिया ना आपने किसी गाय को देखा क्या उसकी रस्सी खुल गई और वो कहीं चली गई आपने देखी क्या कहीं मेरे ने देखी कहां चली गई कोपी साई मदद कीजिए ओ जीवन डगर कभी जो कठिन हो जाए मन विचलित हो और कोई अंधियारे की गहरी रात जो आए हिमत तूटे और कुछ भी समझ न आए तू श्रधा पत पे सबूरी धर के बिना डिगे बस चलता जा तेरी श्रधा भक्ती धीर तुझे उस पार लगाए तेरा सैयम और विश्वास तुझे राह दिखाए सावरी यह देख गोपी के खुर के निशान अचानक कैसे साई यह साई काई चमकार दादा अन्यवाद साई ओम साई राह है यह ददा साई बस यही तक थे गोपी के खुर के निशान सावरी अब उसकी जरूरत नहीं है अब समझा है के गोपी क्यों बहुत अपने बच्चे से मिले बगार नहीं रहा रही है यह साई अब तक तो मैंने आप की बात मानी लेकिन अब चाहे कुछ भी होजा मैं दोनों कॉलक्ट नहीं करूँगा सावरी इन्हें अलग तो मैं भी नहीं करना चाहता लेकिन बीमार मा का दूद पी कर बच्रा भी बीमार हो जाता इसलिए ऐसा करना जरूरी था अगर इन्हें एक दूसरे के सामने रखते लेकिन पास नहीं आने देते तो ये इनके लिए और दुपडायक हो जाता इसलिए बच्चे को दूर भेज़े लेकिन अब गोपी की तबियद ठीक है अब इसे इसके बच्चे से कोई नहीं दूर करेगा तो ये कारण था आपकी इस लीला का? और एक वज़े भी है किसी को समझाना था कि एक मा को बच्चे से दूर करना कितना बड़ा पाप है कोई है जो एक पाप करके बिच्चु बैठा है शायद इन मापच्चों की पीड़ा देखकर उसे भी समझ आ जाए साही अब किसकी बात तर है? क्या वो कोई अपने श्रेडी से ही है? काका मैंने आपके मुँसे एक बात सुनी थी कि आपको गरेब बुरे लगते है ऐसा क्यों? और आपने उस दिन मेरे हाद से प्रसात भी नहीं लिया आप तो पहले मुझसे बात भी नहीं करते थे इसले क्योंकि मैं गरेब हुना? यहाँ? नहीं, बेटा उसको बहुत प्यार है क्या प्रस्वार से वारिष बगवार? इसे वारिष, लट्टाय सुखा चारा फिर गिला हो जाएगा. पिड़ो गोपाल, उमें जल्दी घर चलना होगा. चलो! लगाल, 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 लगाल लुझ में लुझ ऑाल जाबाश मकरन्द, आज तुम भी अपनी चुनाओती में सभल हुआ हो, लेकिन साहीं, ये चारा मैंने गोपाल लाया है, जारा लाना जरूरी नहीं है, मैंने तो बस तुम्हें अपना अभिमान त्याग कर शंकर से चारा मांगने को कहा था, मैं तुम्हें ये बताना चाहता था, कि इंसान की हैसियत की पहचान उसकी तौलत से नहीं, बल्कि उसके संसकारों से होती है, जो आज साबित भी हो गया, जब गोपाल ने तुम्हारे लिए चारिका प्रबंध किया, वो काम जो तुम अपनी दौलत से नहीं कर पाए, एक खरीब के बच्छे ने कर दिया तुम्हारे लिए, आज तुम्हें उसका एहसास भी हुआ, और उससे प्रभावित होकर, तुम अपने आप में परिवर्दन भी लाए, आज तुम अपनी उन धानाओं के विरुद्गे, जिनसे आज तक अपने आपको परिभाशित करते आये थे, मकरन, एक दिन जिस बच्चे के हाथ से प्रशाद भी लेने से इंकार कर दिया था तुम ने, मैं साइं, आपके हाथ से मिलेगा, उही प्रशाद स्विकार करोगा, आज तुमने उसी के सर पर हाथ रखा, यही तुम्हारी सफलता है, साइं, अब तो मुझे मेरे बच्चे के बारे माँ बता दीजिए, मकरन, अब जब तुमने अपनी चुनोती को पूरा किया है, तुम अपने बच्चे तक भी चल्दी पहुँच जाओगे, और हाँ, अब तुम्हें बच्चडा पालने की जरुवत नहीं है, साइं, अब तुम माँ बच्चरे को ले जा सकती हो, और हाँ, यह बच्चा हुआ चारा भी ले जाना, मकरन को अब इसकी जरुवत नहीं है, गोपाल, पेटा गीला कुड़ता निकाल दो, लौ में पान्नी निकाल देता हूँ, नहीं तो ठंड़ लग जाएगे, लौद्धो, को अजे जा भी जाना, बचसे लच्छी! चलो वेट अगो पार! इस अदमी ने मुझसे मेरा बीटा चीना है! मेरा नंदलाल चीना है! मैं एसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा! क्या हसलोगा उसे? एक ऐसा हिंसाफ ऐसा ही? इतने सालों बाद मुझे मेरे बेटे के बारे में पता चला और वो! वो ऐसे लोगों के भीच में पलकर बड़ा हुआ है जिसे मैं कभी बात करना भी नहीं चाहता हूँ! गरीब लोग! तो करीबी में ही जन्म लेते हैं और गरीबी में ही मर जाते हैं! जिरह कोई नहीं जानता! इनके समाज में होना ये ना होना सब एक बराबर है! हैसे आदमी के घंड में मेरा बेटा रहा इतने साल बचला कहां से आया, चारा कहां से आया इन सब को तो मैं छुपा सकता हूँ! जिसाई गोपाल? गोपाल को मैं कैसे छुपाऊंगा? गुपाल को तो सब जानते है यह गुपाल की गलती है इसलिए तो इसलिए जिसकी गलती है मैं उसे माफ नहीं करूँगा उसके किये की सजा मैं उसे दे कर रहूँगा किसी को समझा नहीं कि एक मा को बच्चे से दूर करना कितना बड़ा पाप है कोई है जो एक पाप करके चुप बेंड़ा है बाबा? आज मैं आपको काना के लाँगा जबसे गुपी उसके बच्चे से अलग हुई है जबसे आपने टेक से कुछ खाया भी नहीं तुमेरा सबस अच्छा बेटा गुपाल तेरे बिना मैं कभी नहीं जी पाऊंगा और आप सबसे अच्चा बाबा है बेटा अब तो खा ले मैं थोड़ी देर में आता हूँ आज मैं अपने बेटे को सच बता करी रहूँगा और फिर मैं उस हरिया को पुलिस के हमाले कर दूँगा पूरी जिंदगी सड़ेगा जेल में मकरान जी आपके पास ही आने वाले थे यह देखे एक बहुत ही अच्छी खपर है इस बात की पुस्टी हो गई है कि हमारे समारों में समलित होने के लिए इस चेतर के बड़े-बड़े अपसर और समाज के सारे इजद्दार लोग आ रहे हैं सब लोग आने वाले? यह मतलब सबने निमंतर्ण स्विकार कर लिया? हां मकरान जी जैसे ही पता चला इस साल आपको सम्मानित कर रहे हैं सब ने एक पल की भी देर नहीं की हां कहने में आपकी इजद्द तो हमारे समाज में हर जगा इसनी है कि लोग शिड़ी तक आने को तयार हो गए सब लोग आपको हमारे समाज के प्रतिनीजी के रूप में देखते हैं एक आदर्ष नागरिक के रूप में आपके रहनसन आपकी विचार धारा जिससे आप समाज की मान, सम्मान, प्रतिस्टा को बनाए रखने का भरपुर प्रयास करते हैं इससे सबी लोग परभावित हैं और सबी लोग इसलिए आपसे मिलना चाहते हैं यहां शेड़ी में मेरा मान, सम्मान, समारो होगा अगर मैंने यहां सब के सामने गोपाल को अपने बेटे के रूप में अपनाया तो लोग क्या सूचेंगे? लोगों की छोड़ों को, मेरी अपनी भेंग तेजस्वी क्या-क्या बूलेगी? मेरी बनी बनाई उसर मिट्डी में मिल जाएगी और मैं ऐसा होने नहीं दे सकता साइन आप गलत सोच रहे हैं मेरे बारे में मैं चोर नहीं हूँ इसलिए बार-बार चोर कहना मुझे बंद करिये हाँ मुझसे गलती हुई है मैं मान तो रहा हूँ और जो आप मुझे समझाना चाहते हैं वो मैं समझ भी चुका हूँ लेकिन मैंने गुपाल को नहीं चुड़ाया आप अंतर यामी है न त्रिकाल दर्शी है ऐसा सभी मानते है तो फिर कैसे नहीं पता कि उस दिन क्या हुआ था गुपाल मेरे जीवन में कैसे आया क्या ये आपको नहीं पता पता कि अपको नहीं पता है